Hello friends, welcome to SSC coaching centre. दोस्तों आज की वीडियो में बात करेंगे रीजनिंग के सबसे इंपॉर्टेंट चैप्टर की Missing Number की। दोस्तों आज की वीडियो में जितने भी क्वेश्चन कराऊंगा सभी क्वेश्चन एग्जाम में पूछे गए क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो आप इस वीडियो को अंत तक देखते रहिए। चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन यहाँ पर दिया गया है दोस्तों, क्वेश्चन Missing Number का है। तो सबसे पहले तो आपको ये देखना है कि Missing Number कहाँ पर दिया गया है। आप देखेंगे दोस्तों Missing Number यहाँ पर दिया गया है, ठीक है। यहाँ पर कौन सी संख्या आएगी वो हमें फाइंड करना है। अब इसमें एक चीज़ आप देखेंगे कॉमन, यहाँ पर देखिए बीच में तैंतीस दिया गया है, यहाँ भी बीच में तैंतीस है और यहाँ भी बीच में तैंतीस है। तो इन चारों संख्याओं से हमें तैंतीस बनाना है, कैसे बनेगा? क्लियर दोस्तों? दोस्तों देखिए, यदि आप क्वेश्चन को खुद से करना चाहते हैं तो वीडियो को यहीं पर पॉज करके खुद से करने की कोशिश कीजिए। अगर आपका आंसर आ जाए तो मुझे कमेंट बॉक्स में बताइए, सर मेरा आंसर ये आया था। क्लियर है? देखिए क्या लॉजिक लग सकता है इसमें। हमको तैंतीस बनाना है, इन चारों संख्याओं से कैसे बनेगा? अगर मैं इन चारों को जोड़ दूं, नौ में सात जोड़ूंगा सोलह हो जाएगा, सोलह में छः जोड़ूंगा कितना हो जाएगा बाईस, और बाईस में पाँच जोड़ूंगा कितना हो जाएगा सत्ताईस। ये तो सत्ताईस हो रहा है, हमको चाहिए तैंतीस, तो एडिशन करने से तो नहीं आ रहा है। क्लियर है? एडिशन करने से नहीं आ रहा तो हो सकता है मल्टीप्लाई करने से आ जाए। नौ पंजे पैंतालीस हो जाएगा, मल्टीप्लाई तो बहुत ज़्यादा जा रहा है। तो कुछ ना कुछ लॉजिक तो ऐसा लगाना पड़ेगा जिससे हमें यहाँ पर भी तैंतीस मिलेगा इन चारों संख्याओं से, यहाँ पर भी चारों संख्याओं से तैंतीस मिलेगा, और यहाँ पर भी चारों संख्याओं से क्या मिलेगा हमें तैंतीस मिलेगा। कुछ ना कुछ लॉजिक तो हमें लगाना पड़ेगा। क्लियर है? देखिए दोस्तों क्या लॉजिक लग रहा है। मैं ऐसे करता हूँ इन दोनों का मल्टीप्लाई, क्लियर है, सात का और नौ का मल्टीप्लाई करता हूँ, नौ सत्ते कितना होता है दोस्तों तिरसठ होता है। क्लियर है? और इन दोनों का मल्टीप्लाई करता हूँ, पाँच छिक्के कितना होता है दोस्तों तीस होता है। इन दोनों का मल्टीप्लाई किया, इन दोनों का मल्टीप्लाई किया, इन दोनों का मल्टीप्लाई कितना आया दोस्तों तिरसठ आया है। इन दोनों का कितना आया है तीस आया है। अगर मैं दोनों का अंतर कर लूँ, दोनों का अंतर कितना आएगा दोस्तों तैंतीस आएगा। तीन में से जीरो जाएगा तीन, छः में से तीन जाएगा तीन, तैंतीस आ गया। तैंतीस ही तो आपको चाहिए था। समझ में आया दोस्तों बात, लॉजिक पकड़ में आया। वही यहाँ पर कीजिए, इन दोनों का कीजिए मल्टीप्लाई, चौदह छिंग कितना होता है चौरासी होता है, चौरासी। क्लियर है? सत्रह तीन इक्यावन होता है दोस्तों, सत्रह तीन कितना होता है इक्यावन। तो चौरासी और इक्यावन का आप अंतर कीजिए, यहाँ पर कर लेते हैं चौरासी और इक्यावन का अंतर करेंगे, चार में से एक जाएगा तीन, आठ में से पाँच जाएगा तीन, यहाँ भी तैंतीस मिल गया। तो समझ में आ रहा है दोस्तों क्या लॉजिक इसमें लग रहा है। इन दोनों का मल्टीप्लाई और इन दोनों का मल्टीप्लाई का क्या करना है, हमें अंतर करना है दोनों का, ठीक है। वही तरीका यहाँ पर करेंगे आप, आठ का छः से मल्टीप्लाई करेंगे, आठ छः कितना होता है दोस्तों अड़तालीस होता है, यहाँ पर अड़तालीस आएगा। अब देखिए अड़तालीस आना है हमारा, ठीक है, यहाँ पर दोनों का मल्टीप्लाई अड़तालीस आना है, तो यहाँ पर हमारा मल्टीप्लाई का योग कितना आएगा, दोनों का मल्टीप्लाई कितना आएगा कि अड़तालीस में से इस योग को माइनस करने पर हमारा तैंतीस बचेगा। क्लियर है? तो कैसे करेंगे, सीधा सीधा आप अड़तालीस में से तैंतीस को ही माइनस कर दीजिए।
अड़तालीस में से आप तैंतीस को ही माइनस कर देंगे, कितना बचेगा? आठ में से तीन जाएगा पाँच, चार में से तीन जाएगा एक। तो इन दोनों का योग कितना होगा मल्टीप्लाई का? पंद्रह होगा। क्लियर है? अब यहाँ पर तीन है तो तीन का मल्टीप्लाई हमें कितने से करना पड़ेगा कि पंद्रह आ जाए? तो तीन का मल्टीप्लाई पाँच से करने पर दोस्तों पंद्रह आता है। क्लियर है? तीन मल्टीप्लाई बाई पाँच इक्वल टू कितना? पंद्रह आता है। क्लियर दोस्तों, समझ में आ गई बात? तो यहाँ पर तीन का मल्टीप्लाई हमें कितने से करना पड़ेगा? पाँच से करना पड़ेगा, तभी तो दोनों का योग कितना आएगा? पंद्रह। क्लियर है? करके देख लेते हैं। छः का आठ का कितना आ गया? अड़तालीस आ गया। क्लियर है? तीन का पाँच से करेंगे पंद्रह आ गया, दोनों का अंतर करते हैं, आठ में से पाँच जाएगा तीन, चार में से एक जाएगा कितना आएगा तीन, तो तैंतीस आ गया इनका योग भी। तो यहाँ पर क्वेश्चन मार्क की जगह कौन सी संख्या आएगी? पाँच आ जाएगी। बी ऑप्शन हो जाएगा दोस्तों आपका सही आंसर। क्लियर होगी दोस्तों बात, समझ में आ गया क्वेश्चन। ऐसे क्वेश्चन आपको कंफ्यूज करते हैं एग्जाम में, आपको कुछ नहीं करना है, आपको सिर्फ तरीका पहचानना है। एडिशन करके देखा नहीं हो रहा, ऐसे मल्टीप्लाई करके देखिए, ऐसे नहीं होगा तो ऐसे भी करके देख लीजिए। क्लियर दोस्तों? अगर ऐसे भी नहीं हो रहा तो आमने सामने वाली संख्याओं का मल्टीप्लाई करके देख लीजिए। क्लियर दोस्तों, समझ में आ गई बात? मैं उम्मीद करता हूँ क्वेश्चन आप सभी को बहुत ही अच्छे तरीके से समझ में आ गया होगा। अब देखेंगे दोस्तों अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है आपका, इस क्वेश्चन में देखेंगे Missing Number कहाँ पर दिया गया है दोस्तों, यहाँ पर दिया गया, ठीक है। यहाँ पर कौन सी संख्या आएगी, इन चार ऑप्शन में से कोई एक संख्या यहाँ पर आएगी, ठीक है। लेकिन कौन सी संख्या आएगी अभी नहीं पता, आपको लॉजिक लगाना है और पहचानना है कौन सी संख्या आएगी। आप देखेंगे यहाँ पर, यहाँ पर क्वेश्चन मार्क है तो ऐसे ऐसे सॉल्व करेंगे। अगर आप ऐसे ऐसे चलते हैं तो आपको लगेगा यहाँ पर बड़ी संख्या है सत्रह, ऐसे चलेंगे यहाँ पर सोलह है बड़ी संख्या, ऐसे चलेंगे तो यहाँ पर भी कोई बड़ी संख्या आएगी। क्लियर है? तो देखिए कैसे करेंगे इस क्वेश्चन को। अगर छः से और सात से आप बनाएंगे सत्रह तो क्या बन जाएगा? सत्रह नहीं बन पा रहा है। क्लियर है? छः सात को जोड़ेंगे तेरह हो जाएगा, सत्रह फिर भी नहीं बन रहा है आपका। क्लियर है? तो कुछ अलग लॉजिक लगेगा। हम क्या करेंगे दोस्तों, इन तीनों संख्याओं को जोड़ करके देख लेते हैं, ठीक है। देखिए कैसे, छः प्लस सात और प्लस सत्रह तीनों को ही जोड़ लेते हैं, ठीक है। कितना हो जाएगा, छः और सात तेरह, तेरह सत्रह कितना हो जाएगा, तीस हो जाएगा। तीनों को जोड़ा तीस मिला। इन तीनों को भी जोड़ लीजिए, नौ प्लस पाँच प्लस का सोलह, ठीक है। अब इनको जोड़ेंगे, नौ और पाँच कितना हो जाएगा चौदह, चौदह सोलह कितना हो जाएगा, ये भी तीस हो जाएगा। इनका योग तीस, इनका योग तीस, तो इनका योग भी कितना आना चाहिए, तीस आना चाहिए, ठीक है। तो चार प्लस आठ प्लस कितना, क्वेश्चन मार्क, क्लियर है। और इनका योग कितना आना चाहिए दोस्तों, तीस आना चाहिए, यही तो आना चाहिए। अब चार और आठ को जोड़ेंगे कितना होगा, बारह, हमको चाहिए तीस, तो आप सीधा सीधा क्या करेंगे, तीस में से माइनस कर दीजिए बारह, आपको पता चल जाएगा कितना जोड़ना है। तीस में से बारह गया, अट्ठारह बचा। तो यहाँ पर देखिए आपको क्या जोड़ना है, तीस के लिए अट्ठारह जोड़ना है। अट्ठारह किस ऑप्शन में है, सी ऑप्शन में है। तो यहाँ पर क्वेश्चन मार्क की जगह क्या आएगा दोस्तों, अट्ठारह आ जाएगा। क्लियर दोस्तों, बात समझ में आ गई। मैं उम्मीद करता हूँ ये क्वेश्चन भी आप सभी को अच्छे तरीके से समझ में आ गया होगा। अब देखेंगे अगला क्वेश्चन।
अगला क्वेश्चन है, इस क्वेश्चन में देखेंगे दोस्तों Missing Number कहाँ पर दिया गया है। आप देखेंगे Missing Number दोस्तों यहाँ पर बीच में दिया गया है। जब बीच में Missing Number दोस्तों आपको दिया जाए तो आप क्या करते हैं कि ये बीच वाली संख्या कैसे आई, ये बीच वाली संख्या कैसे आई, ये बीच वाली संख्या कैसे आई, उसी तरीके से दोस्तों ये बीच वाली संख्या आपको मिलेगी। तो ये बीच वाली संख्या आपको कैसे मिलेगी, इस वाली संख्या से और इन, इन दोनों संख्याओं से आपको क्या मिलेगा, ये बीच वाली संख्या दोस्तों आपको मिलेगी। क्लियर है, समझ में आ रही बात? तो 28 और 8 से आपको 60 कैसे मिल सकता है? देखिए अगर आप इस 28 में से माइनस कर दें इस 8 को, इन दोनों के योग से मल्टीप्लाई से या कैसे भी आपको क्या करना है, 60 बनाना है। 28 में से 8 को आप माइनस करेंगे कितना बचेगा, 20 बचेगा। आपको चाहिए 60, तो 60 के लिए क्या करेंगे, 20 का 3 से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा तभी तो 60 आएगा आपका। आ गया। वही तरीका दोस्तों यहाँ पर लगाइए, यहाँ 28 में से 8 माइनस किया था, यहाँ 7 में से 3 माइनस कर दो, 7 माइनस तीन कितना बचेगा दोस्तों, 4। यहाँ 3 से मल्टीप्लाई किया, यहाँ भी 3 से मल्टीप्लाई कर दो, कितना आ जाएगा, 12। यहाँ दोस्तों 12 दे रखा है, मतलब हमारा लॉजिक लग रहा है। वही यहाँ पर कर दीजिए, 2 में से घटा दीजिए 1 को, 2 माइनस एक कितना बचेगा, 1 बचेगा। मल्टीप्लाई 3 से हो रहा है तो यहाँ भी 3 से कर दो, 3 ही आ जाएगा, और यहाँ पर आपका 3 दिया गया है। लॉजिक दोस्तों पूरा पूरा समझ में आ रहा है। अब 38 में से क्या करेंगे, 11 को माइनस कर देंगे, 38 माइनस ग्यारह कितना बचेगा दोस्तों, 38 में से 11 घटा देंगे, ये बचेगा आपका 27। 38 में से 11 घटा दोस्तों 27 बचेगा। अब सब जगह 3 से मल्टीप्लाई हो रहा है तो यहाँ भी 3 से कर दो, 27 का मल्टीप्लाई 3 से करेंगे कितना होता है, 81। तो 81 आ गया आपका आंसर। तो क्वेश्चन मार्क की जगह यहाँ पर दोस्तों क्या आएगा, 81 आएगा, मतलब पहला ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। यहाँ पर आएगा दोस्तों 81। क्लियर दोस्तों, उम्मीद करता हूँ क्वेश्चन आपको अच्छे तरीके से समझ में आ गया होगा। क्लियर है। अब देखेंगे दोस्तों अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है, इस क्वेश्चन में देखेंगे दोस्तों Missing Number कहाँ पर दिया गया है, Missing Number यहाँ पर दिया गया है और यहाँ पर क्या है 225, यहाँ पर 144। 225 दोस्तों स्क्वायर की संख्या है और यहाँ पर 144 भी स्क्वायर की संख्या है, तो यहाँ भी कोई स्क्वायर की संख्या आएगी। क्लियर है। अब ये किसके स्क्वायर की संख्या है, 225 किसका स्क्वायर होता है, 225 दोस्तों 15 का स्क्वायर होता है। तो इन तीनों संख्याओं से आप 15 कैसे बना सकते हैं दोस्तों, इन तीनों संख्याओं से 15 कैसे बनेगा, ये आपको दिमाग अपना लगाना है। ठीक है, कैसे 15 बना सकते हैं आप इन तीनों संख्याओं में से। क्लियर दोस्तों, समझ में आ रही है बात। अब देखिए 35 में से मैं 31 को घटा दूं 4 बचेगा, और इस 4 को मैं 21 में से घटा दूं तो 17 बचेगा, 15 फिर भी नहीं बच रहा है आपका। क्लियर दोस्तों, 15 तो आपका फिर भी नहीं बच रहा है। क्लियर है। अब देखिए अगर मैं 35 में से पहले इसको घटा दूं 21 को, 14 बचेगा। क्लियर है। और 31 में से 14 घटा दूंगा, 31 में 14 घटा दूंगा तब भी आपका 15 नहीं बच रहा है। हमको चाहिए 15, 15 का स्क्वायर होता है क्योंकि 225। अब देखिए 15 आपको कैसे मिलेगा, आप इनको जोड़ लीजिए 3 और 5 को, दोनों को। 3 और 5 कितना होता है दोस्तों, 8 होता है।
इन दोनों को जोड़ लीजिए, तीन और एक को, तीन और एक कितना होता है? चार होता है, प्लस इनको जोड़ लीजिए, दो और एक कितना होता है? दो और एक तीन होता है। ऐसे आपस में संख्याओं को जोड़ लेना है। आठ चार बारह, बारह में तीन जोड़ेंगे कितना हो जाएगा? पंद्रह। कितना हो जाएगा दोस्तों? पंद्रह। और पंद्रह का स्क्वायर कितना होता है? दो सौ पच्चीस होता है, जो यहाँ पर बीच में दे रखा है। समझ में आ रही दोस्तों बात? वही लॉजिक आप यहाँ पर लगाइए, दोनों को जोड़ लेंगे, एक और एक कितना होता है दोस्तों? दो होता है, प्लस पाँच और एक कितना होता है? छः होता है, प्लस तीन और एक कितना होता है? चार। सबको जोड़ेंगे, छः और चार दस और दो कितना होता है? बारह। बारह का स्क्वायर करेंगे कितना होता है? एक सौ चौवालीस होता है। आपको यहाँ पर एक सौ चौवालीस दे रखा है। समझ में आ गई बात? वही तरीका यहाँ पर लगाइए, एक और सात दोनों को जोड़ेंगे कितना हो जाएगा? आठ हो जाएगा, प्लस एक और तीन कितना हो जाएगा? चार, प्लस दो और तीन कितना हो जाएगा? पाँच। सबको जोड़ेंगे, आठ चार बारह, बारह पाँच जोड़ेंगे कितना हो जाएगा? सत्रह। और सत्रह का स्क्वायर कितना होता है दोस्तों? टू एट्टी नाइन होता है। तो टू एट्टी नाइन हो जाएगा आपका सही आंसर। टू एट्टी नाइन किस ऑप्शन में है? सी ऑप्शन में दे रखा है, सी ऑप्शन आपका सही आंसर हो जाएगा। तो यहाँ पर क्वेश्चन मार्क की जगह क्या आएगा दोस्तों? टू एट्टी नाइन आ जाएगा आपका। मैं उम्मीद करता हूं दोस्तों क्वेश्चन आपको बहुत ही अच्छे तरीके से समझ में आ गया होगा। क्लियर है? अब देखेंगे अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है आपका, इस क्वेश्चन में देखेंगे Missing Number कहां पर दिया गया है दोस्तों, यहां पर दिया गया, मतलब यहां पर कौन सी संख्या आएगी वो आपको फाइंड करना है। यहां पर दो सौ आठ है तो आपको चार से और आठ से दो सौ आठ बनाना कैसे बनाएंगे? अगर आप चार का स्क्वायर करेंगे सोलह होता है, आठ का स्क्वायर चौंसठ, दोनों को जोड़ेंगे तब भी दो सौ आठ नहीं बनेगा। अगर आप क्यूब करेंगे तो आठ का क्यूब दोस्तों दो सौ आठ से ज़्यादा होता है, तो कैसे आपका इसमें लॉजिक लगेगा? देखिए दोस्तों आपको करना क्या होगा, आप चार को और आठ को दोनों को जोड़ लीजिए। चार और आठ दोनों को जोड़ेंगे कितना हो जाएगा दोस्तों? बारह होता है, और बारह का स्क्वायर करेंगे कितना होता है? एक सौ चौवालीस। क्लियर है? एक सौ चौवालीस होता है बारह का स्क्वायर, दोनों को जोड़ा, दोनों का जोड़ के स्क्वायर कर दिया एक सौ चौवालीस। अब जो बाद वाली संख्या है आठ, इसका स्क्वायर कीजिए, आठ का स्क्वायर करेंगे कितना होता है दोस्तों? चौंसठ। अब दोनों को आप जब जोड़ेंगे तो कितना होता है? चार और चार आठ, चौदह और छः कितना होता है? बीस। तो आपको दो सौ आठ मिल गया। हो क्या रहा है दोस्तों क्वेश्चन में समझ में आ गया, दोनों संख्याओं को जोड़ना है, एक और पाँच को जोड़ेंगे छः, छः का स्क्वायर करेंगे छत्तीस होता है। फिर जो बाद वाली संख्या है ठीक है, उसका आपको स्क्वायर करना है। बाद वाली संख्या क्या है? पाँच, पाँच का स्क्वायर करेंगे कितना हो जाएगा? पच्चीस। दोनों को जोड़ेंगे छः पाँच ग्यारह का एक हासिल लगा एक, हासिल का एक तीन चार, चार और दो कितना हो जाएगा? छः, इकसठ मिल गया जो कि यहाँ पर दे रखा है। समझ में आई बात? दोनों को जोड़ लीजिए, तीन और दो कितना होता है? पाँच, पाँच का स्क्वायर करेंगे कितना हो जाएगा? पच्चीस। फिर जो बाद वाली संख्या स्क्वायर स्क्वायर करिए, ठीक है, दो का स्क्वायर करेंगे कितना हो जाएगा? चार। अब पच्चीस चार को जोड़ दीजिए कितना होता है? उनतीस। तो यहाँ पर कौन सी संख्या आ जाएगी आपकी? उनतीस आ जाएगी। किस ऑप्शन में दे रखा है दोस्तों? बी ऑप्शन में आपका उनतीस दे रखा है, यही क्या हो जाएगा आपका सही आंसर हो जाएगा। तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताइए आज के जो क्वेश्चन है वो आपको कैसे लगे। ठीक है दोस्तों, सभी क्वेश्चन एग्जाम में पूछे गए हैं, मैं उम्मीद करता हूं सभी क्वेश्चन आपको बहुत ही अच्छे तरीके से समझ में आ गए होंगे। धन्यवाद दोस्तों।